अंतरिक्ष में रूस की एक satellite ने इंटरनैशनल स्पेस स्टेशन यानी ISS के लिए एक बड़ा खतरा पैदा कर दिया है। एक खराब हो चुकी रूसी satellite अंतरिक्ष में फट गई, जिससे उसके 100 से ज्यादा टुकड़े space में बिखर गए। इसके कारण अंतरिक्ष यात्रियों को एक घंटे तक शेल्टर लेना पड़ा। शेल्टर का मतलब है कि वह ISS के एक सुरक्षित जगह पर चले गए ताकि किसी भी इमरजेंसी में वह सुरक्षित रहें। इस satellite की तबाही ने अंतरिक्ष में पहले से मौजूद कचरे को और भी ज्यादा बढ़ा दिया है। रूस की satellite के टूटने के कारणों के बारे में फिलहाल कोई सटीक जानकारी नहीं है। जो satellite तबाह हुई है उसे 2022 में डेड घोषित कर दिया गया था। मलबे के झुंड पर नजर रखने वाले अमेरिकी अंतरिक्ष कमान ने कहा कि अन्य satellite को इससे तत्काल कोई खतरा नहीं है। space कमांड ने कहा कि यह घटना गुरुवार को हुई। nasa के अंतरिक्ष कार्यक्रम ने कहा कि यह तबाही अंतरिक्ष स्टेशन के पास एक कक्षा में हुई, जिससे अंतरिक्ष यात्रियों को लगभग एक घंटे के लिए अपने अंतरिक्ष यान में आश्रय लेना पड़ा। satellite का संचालन करने वाली रूस की space एजेंसी roscosmos ने इस पर फिलहाल कोई बयान नहीं दिया है। अमेरिकी अंतरिक्ष ट्रैकिंग फर्म लियो लैब्स के रडार ने शाम 6 बजे तक satellite के कई टुकड़े होने का पता लगाया। उसने कहा कि satellite के 100 टुकड़े लगभग इतने बड़े थे कि उन्हें ट्रैक किया जा सके। कक्षा में बड़े मलबा पैदा करने वाली घटनाएं दुर्लभ हैं, लेकिन ये चिंता की बात है क्योंकि अंतरिक्ष satellite से भरा हुआ है। इसमें भी बहुत सारी satellite ऐसी हैं जो निष्क्रिय हैं।